हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत बेहतर होंगे और प्रिपरेशन भी बहुत धमाकेदार चल रही होगी। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए प्रीवियस ईयर में ईवीएस के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं सीटेट में, उनको लेकर के आया हूं। तो टोटल आपके एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, वीडियो को अच्छे से वॉच कीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, 135 प्लस का टारगेट अगर आपका भी है तो क्लास, सारी क्लास को बेहतर तरीके से देखिए। ये 8 नंबर की आपकी क्लास है। तो शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, उस एक को चुनना है जो अन्य से भिन्न है। क्या? झील, पर्वत, तालाब, नदी, झरना। ऑप्शन आपके पास चार हैं, झील अलग है, पर्वत अलग है, तालाब अलग है या झरना अलग है। तो इसमें दोस्तों ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि झील क्या होती है? जल से संबंधित है। क्या दोस्तों? जल से। ये भी आपका तालाब भी जल से संबंधित है और झरना भी दोस्तों क्या जल से संबंधित है, लेकिन पर्वत आपका स्थल से संबंधित है। तो इसमें अलग कौन हो जाएगा? पर्वत। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। कोल्ड की वजह से थोड़ा गला खराब हो गया है, धीरे धीरे रिकवर हो रहा है और मैं सोचता हूँ आपका लॉस ना हो, इसलिए रोज़ क्लास आपको प्रोवाइड करवाऊँ। वैसे भी 3-4 दिन जो है क्लास आपकी छूट चुकी है। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी एक परिवहन की अन्य चार विधाओं से भिन्न है? ट्रेन, बस, जहाज, तांगा, साइकिल, रिक्शा। तो इसमें देखना कौन परिवहन की अन्य विधाओं से भिन्न है। बस दोस्तों क्या है? सड़क पर चलती है, रोड पर चलती है। तांगा क्या है? ये भी आपका सड़क पर चलता है और साइकिल रिक्शा भी सड़क पर चलता है। जहाज़ दोस्तों अगर पानी वाले जहाज़ की बात करें तो वो पानी में चलता है, और या फिर हवाई जहाज़ की बात करें तो आकाश में चलता है। कहाँ? आकाश, यानी आपका इसका स्थल से यानी सड़क से कोई संबंध नहीं है। ऑप्शन फिलहाल ए राइट हो जाएगा। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक में किसानों द्वारा खेत की मिट्टी को खोदकर, खेत की मिट्टी खोदकर नरम करने के लिए जो औजार इस्तेमाल होता है, जो इंस्ट्रूमेंट वो लोग यूज करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन ए है इलिगे, फावड़ा, खूंटी या खुरपी। तो मिट्टी खोद कर नरम करते हैं किस औजार का प्रयोग करके? कर्नाटक के लोग, कर्नाटक के लोग दोस्तों ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, खूंटी। इसके लिए कौन सा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। खुरपी दोस्तों आपका जो उत्तर प्रदेश है ना, या उत्तर भारत भी कह सकते हैं, उत्तर भारत में खुरपी नाम होता है इसका, जो मिट्टी को खोदा जाता है जिससे। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला धुआंधार क्वेश्चन है, क्या है? मधुमक्खियों के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। प्रत्येक छत्ते में एक रानी मक्खी होती जो अंडे देती है। करेक्ट बात है भाई। अगला क्वेश्चन, अगला जो ऑप्शन है वो क्या है? प्रत्येक छत्ते में कुछ नर मक्खियाँ होती हैं। बिल्कुल सही बात है, नर मक्खियाँ छत्तों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। ये बात गलत है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ क्या करती हैं दोस्तों? पहरा देती हैं, छत्ते के बाहर पहरा देती हैं और इससे ज़्यादा कुछ नहीं करती हैं। अगला ऑप्शन है नर मक्खियाँ शहद के लिए फूलों का रस एकत्र करती हैं। ये भी ऑप्शन गलत है, नर मक्खियाँ ये नहीं करती, वो सिर्फ क्या पहरा देती हैं। ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? सेकेंड ऑप्शन ए और बी इसमें सही हो जाएगा। Option second is correct option. बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे। हमारे देश के उन तीन राज्यों के समूह, तीन राज्यों का समूह जो अरब सागर के तट पर स्थित है, आपके ऑप्शन दिए गए हैं फोर। अब देखेंगे इसे बाकायदा हम मैप से समझेंगे क्या है दोस्तों। अरब सागर की बात कर रहा है ना, तो अरब सागर की बात करेगा तो अरेबियन सी वाला पार्ट आपका ये है और ये आप बे ऑफ बंगाल है, यानी बंगाल की खाड़ी। इधर दोस्तों आपका महाराष्ट्र है, गुजरात है, कर्नाटक है, ठीक है, कर्नाटक है, गोवा है, ये सब आपका अरेबियन सी की तरफ स्थित है। और अगर बात करें बे ऑफ बंगाल की तरफ तो ओडिशा हो गया आपका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश हो गया और क्या तमिलनाडु भी आपका बे ऑफ बंगाल की तरफ हो गया। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, केरल, कर्नाटक और Maharashtra. Option A is correct option. Clear है? फटाफट चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको रेगुलर क्लास प्रोवाइड करवाता हूँ। अगली, अगला क्वेश्चन जो है, वैश्विक महामारी के समय में यानी कोविड, क्या कोविड नाइन्टीन, इसका पूरा नाम तो आप सब जानते ही हैं, क्या होता है, corona virus disease Covid nineteen. वैश्विक महामारी के समय डॉक्टरों ने विटामिन सी से भरपूर भोजन ग्रहण करने की मात्रा को बढ़ाने के लिए कहा, क्योंकि यह दृष्टिवर्धक के निर्माण के लिए आवश्यक है। नो, ऐसा, ऐसी कोई बात नहीं है। विटामिन ए की कमी से आपको रतौंधी होती है, आंखों का रोग होता है, और वही जब पूरा होता है तो आपकी आंखें स्वस्थ रहती हैं। ये तो विटामिन ए से संबंधित है। दांतों और हड्डियों को स्वस्थ रखने के लिए विटामिन डी होता है। अब आपको विटामिन डी और ए के जो केमिकल नेम है, साइंटिफिक नेम है, उनको कमेंट बॉक्स में बताना, इससे भूख बढ़ती है। ये भी ऑप्शन आपका इनकरेक्ट हो गया, रॉन्ग हो गया। अगला क्या है, यह संक्रमण के विरुद्ध लड़ने में ताकत प्रदान करता है, ये ऑप्शन करेक्ट है। कई बच्चों ने मांग की है पैडागॉजी की, ईवीएस की, तो मैं पूरा वीडियो आपको रोज़ प्रोवाइड करवाता रहूँगा। आप बस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नए हैं और बेल आइकन प्रेस कीजिए। Option D is correct option. बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे। हमारे देश के किस एक राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में खेती करने के लिए जंगल की जो भूमि होती है वो सारे ग्रामवासियों की साझी होती है, यानी पार्टनरशिप में होती है, किसी एक पर्टिकुलर इंसान की नहीं होती है, अलग-अलग परिवारों की नहीं होती है। लद्दाख, पुदुचेरी, केरल या मिजोरम। तो दोस्तों इस खेती को हम झूम खेती के नाम से भी जानते हैं। कौन सी? झूम खेती के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, जिस खेती की ये बात कर रहा है। और इसका संबंध दोस्तों मिजोरम से हो जाएगा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चेराओ नृत्य बहुत पूछा जाता है, वो भी मिजोरम का आपका नृत्य है, ये बात याद रखिएगा। झूम खेती और टिन एक यूनिट होता है जिसमें एक टिन बीज बोया जाता है ज़मीन पर। अगर टिन खेती भी पूछी जाए तो मिजोरम से संबंधित है और झूम खेती का भाग है टिन खेती, ठीक है। झूम खेती जिसमें क्या होता है कि फसल को जो पुराने कूड़ा जैसे हो जाता है या पुरानी फसल सड़ जाती है उसको जला करके खेती होती है, कुछ साल छोड़ के उसके बाद खेती होती है उसी ज़मीन पर, ऐसी खेती झूम खेती कहलाती है। एनसीईआरटी में इसका जिक्र किया गया है। अगला क्वेश्चन है, झारखंड की मुख्य फसल गेहूं, मूंगफली, मक्का या चावल। तो अगर दोस्तों आपसे सरहुल पर्व पूछ लिया जाए, कौन सा सरहुल पर्व पूछ लिया जाए तो झारखंड इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा और मुख्य फसल दोस्तों आपकी चावल हो जाएगी। Option D is correct option. बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे। बहुत शानदार, बहुत धुआंधार क्वेश्चन है। मधुबनी चित्रकला बहुत पुरानी है। त्योहारों और खुशी के अवसर पर मधुबनी के आंगनों और दीवारों पर मधुबनी चित्रकला के चित्र बनाए जाते हैं। मधुबनी भारत के एक राज्य का प्रसिद्ध जिला है जिसका नाम क्या है? जी आपको बताना है, राज्य का नाम बताना जहां मधुबनी नाम का जिला है। ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल या बिहार। तो दोस्तों मधुबनी बिहार में पड़ता है, आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। मधुबनी चित्रकारी वहाँ की बहुत ही प्रसिद्ध है। Option D is correct option. बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे और आज के इस वीडियो में दोस्तों फिलहाल इतना ही। धीरे धीरे रिकवर होते ही मैं आपको लॉन्ग क्लासेस प्रोवाइड करवाऊंगा। अगला क्वेश्चन क्या है, नीली व्हेल की अधिकतम लंबाई दोस्तों 10, 20, 30 या इनमें से कोई नहीं। तो नीली व्हेल जो ब्लू व्हेल होती है दोस्तों याद रखिएगा, आमतौर पर मछलियाँ गलफड़ों से सांस लेती हैं, लेकिन ब्लू व्हेल किससे लेती है दोस्तों? फेफड़े से सांस लेती है। ये फेफड़े से सांस लेने वाली मछली और इसकी लंबाई जो होती है वो 30 मीटर होती है मैक्सिमम। कितनी? 30 metre. Option C is correct option. तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में एनसीईआरटी से रिलेटेड सीटेट के ईवीएस के और मैथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के। जय हिंद।